नमस्कार कबर दिन महर में आपका स्वागत है भारत के महान क्रांतिकारी अमर्शहीद चंदरशीक राजाद की पुनितिती की पूरु संध्या पर चतरपुर के गल्लामंडी मैदान में एक शाम मात्र भूमी के नाम कारिक्रम का आयुज़न किया गया सनातन धर्म सेवा समीती के दौरा आयुज़ेत इस कारिक्रम में जहां बच्चों ने मलखंब पर अपनी हुनर को प्रस्तुत किया राष्ट भक्ती से जुड़े गीतों पर मलखंब पर इन बच्चों ने अपनी हुनर की प्रस्तुति दी तो वहीं कई राज्यों से आये कवि बच्चों ने वीर रस्त की अने कविताएं इस मंच के मात्यम से पढ़ी कारिक्रम का उद्देश भारत में लोगों की भीतर राष्ट भक्ती को जागरत करना था इस कारिक्रम के दौरान वीर सेनकों के परिवारों को और स्वतंतरता संग्राम सेनानियों को भी मंच पर सम् पवजूद रहे कारिक्रम में कवी समिलन का स्योजन वरिष्ट कभी स्री प्रगाश पटेरिया ने किया था उन्होंने उनकी अगवाई में कई कभी यहां पहुचे और तेर रात तक इन कवियों ने वीर्रस की कविताएं जनता के सामने पेश की कारिक्रम का संचालन सनातन दार्म सेवा समीथी के और से सौरबते बारी ने किया जिससे हमारी मात भूमी का हो अपमान ऐसा कभी कोई भी में काम करता नहीं जिस नाम मैं हो अनुमाद की जलत मुनी भूलकर भी मैं ऐसा नाम करता नहीं भूलकर भी मैं ऐसा नाम करता नहीं कटता कलुस्ता से जूर है हमारा घर अब धन्न बाब जैसी साम करता नहीं अब धन्न बाबा जैसी साम करता नहीं राणा महाराणा का मैं बंसज हूँ इसलिये देश दोहियों को मैं प्रणाम करता नहीं परिचित है नहीं तुम्हारे जो चलत्र से विस्व में तुम्हारी बात वही मानते हैं सही परिचित है नहीं तुम्हारे जो चरितर से मित्रता का दावा और सत्रता का ब्यवहार इस्वर बचाए सत्र को भी ऐसे मित्र से सब ही जानते हैं तुम चाहते हो अलगाओ प्रेम भाव क्यों रखोगे भारत पवित्र से प्रेम भाव क्यों रखोगे भारत पवित्र से और स्वय हुए सिंग को जगा चुके हो इमलान नाम पाक का मिटेगा अब माने चित्र से तो क्या बिला सारे देशों ने बसाया अपने हर्वाई जिसे तुम पूछते हो उस शेखर तो क्या बिला तो आप सब को परणाम करते हुए आज जिस महापुरुस के इस मृति में यहां आईजन रखा गया है आज पूरे देश में एक तैसा बाता बुरना कि होली और दिवाली एक साथ मन रही है और आप सब जानते हैं जिस प्रकार से भारत भूमी के अंदर हमला वर आये और उनका करारा जवाब 12 दिन के अंदर और पूरा सारा देश देख रहा है तो निश्चित तोर पर यह कहीं कहीं प्रेणा जो कवियों की माध्यम से मिलती है कि सवगंध हमें उस मिट्टी कि मैं देश नहीं मिटने दूँगा मैं देश नहीं जुकने दूँगा वह आज चर्दार थोता हुआ संपूर्ण भारत वर समें दिखाई दे रहा है आज से 88 साल पूर हुआ आज से एक दिन बात की जो का दिन होगा 27 परवरी 1931 के दिन और जिस घटना क्रम को खजीक राता है चंदर शेखर आजाद ने 27 परवरी 1931 को जब इलहबाग के प्रयाग राज के अल्फरेट पार्क में और लगातार अंग्रेश स्टैनकों से सामना हो रा था उनका तो इतना अचूप निसान लगाने वाला वह व्यक्ति वयोद्धा जिसने अपने जीवन में संकर्क लिया था कि हम आजाद थे आजाद हैं आजाद रहेंगे दुश्मनों की गोलियों का सामना करेंगे आजाद थे आजाद हैं आजाद रहेंगे और असासों की अंतिम दम लोग अधुर्ट फर नाट वावर में गोली मारते और उसके मुँने गोली मारते हूए जबड़ा उड़ गया था एक दूसरा जो श्रेश्वर सिंग नाम का विर्ति इसने गोली मार थी गोली चलाने वाले हाथ में गोली मार करके वो इसका हाथ जो है उड़ा दिया तर चलू शिखारा जा रही इतिहास के ऐसे फ्रकर योगधा निज़ धरती ने जन्म दिया है त लिश्चित तोर पर हम सब के लिए प्रेणा दाई है इस बुलेटन निकना ही फिरा जरूत अगली ख़बर के साथ लोजगार गहोई सेल्स एंड सर्विस में आकरशक एक्सचेंज ओफर के साथ आपको मिलेंगे कैंट, नसाका, यूरेका फॉर्ब्स, एक्वागार्ड, टाटा, स्वेच और यूनिलिवर, प्योरिट के अलावा, लुमिनस, बैटरी, हैवल्स, पदमनी अप्लाइंस, बचाज, क्रॉ टेलिविजन, ब्रेंज में टाटा स्काई, HD, वीडियो कॉन, T2H और डिश्टीवी की सुविधा, साथी साथ वीगार्ड और फिलिप्स के भी उत्पार, इस भीशन गर्मी में कूलर की हर रेंज, गहोई सेल्स एंड सर्विस में उपलब्द है, तो आज ही आए, गहोई से टेले के सामने, चतर साल चौक, चतर पूर